हलो फ्रेंट्स मैं सतीज रंजन आप सबका वेलकम करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल पे दोस्तो आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं डिफ्रेंश बेटוून पाईप अन्ट ट्यूब के बारे में आज हम लोग बात करने वाले हैं जिसके बारे में हम लोग समझेंगे मैंने category wise समझा रखी है कि इस category में pipe किस तरीके से होता है और tube किस तरीके से होता है तो वीडियो का इंटक देखना दोस्तो आप लोग और जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं वो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आगे आने वाली वीडियो का notification उनको मिलता रहे तो चलिए वीडियो का स्टार्ट करते हैं और देखते हैं दोस्तो अब समझते हैं pipe and tube में difference क्या होते हैं दोस्तो आपने देखा होगा कि pipe और tube दोनों एक ही section में होते हैं hollow section में मतलब circular type में होते हैं लेकिन हम उसको identify नहीं कर पाते हैं कि वह pipe है या tube है क्या हम लोग कभी उसको pipe बोल देते हैं कभी tube बोल देते हैं तो इसको समझने के लिए कुछ technical term है चलिए उसके बारे में जानते हैं और समझते हैं कि कौन सा pipe होता है और कौन सा tube होता है pipe और tube के difference को समझते हैं category wise जो पहला category है वो shape के अनुसार है जिसमें pipe can be circular only pipe हमेशा circular ही आपका होगा round shape में होगा जबकि tube circular square और rectangular और etc किसी भी shape में हो सकता है यह जो दूसरा category है वो size wise है जिसमें कि pipe की size specify किया जाता है nominal pipe size जिसको nps बोला जाता है और nominal bore या diameter nominal इससे pipe की size को specify किया जाता है जबकि tube की size को specify किया जाता है millimeter या inch में जो कि इसका outer diameter को measure किया जाता है जो तीसरा category है wall thickness के अधार पे है जिसमें कि pipe की thickness को express किया जाता है schedule number के द्वारा wall की जो thickness होती है pipe की उसको नापा जाता है schedule number के द्वारा जबकि tube के wall thickness को नापा जाता है millimeter या inches में या BWG Birmingham wire gauge के द्वारा नापा जाता है जो चोथा category है वो diameter के उपर है जिसमें pipe की जो outer diameter of the pipe up to size 12 inch is numerically larger than corresponding pipe size मतलब यह कह रहा है कि जो pipe की size होगी 12 inch तक वो numerically जो 12 inch की size है वो 12 inch से जादा आएगी जबकि tube की outer diameter की जो size है वो उसके size के equal रहेगी मतलब जितनी outer diameter है उतनी की ही उसकी size होगी जो पाँचवा category है वो availability के अधार पर है जिसमें की pipe are available in a standard size of 1 by 8 inch to 80 inch मतलब की pipe की जो size होती है वो available रहती है 1 by 8 inch से 80 inch तक की size में available रहता है जबकि tube a small size में आता है जो 6 category है वो strength के उपर है pipe की strength कम होती है ट्यूब की तुलना में ट्यूब ज्यादा ही strength होता है tube मजबूत होता है जो 7th category है वो metal type के उपर है जिसमें की pipe black steel hot rolled के तरह होता है hot rolled किया जाता है इसको जबकि tube available होता है hot rolled seat and cold rolled seat दोनों seat में available होता है जबकि pipe hot rolled seat में available होता है जो 8th category है वो applications के उपर है जिसमें की pipes are pressure rated and intended to use for the transference of fluid and gas मतलब की जो जहां पर gas और fluid का flow किया जाता है मतलब उसको ले जाया जाता है एक जगह से दूसरे जगह पर वहां पर pipe का use किया जाता है जबकि tube का use structural application के लिए किया जाता है दोस्तो आज के वीडियो में बस इतना ही मैंने आप लोगों को समझाने की कोशिस की है कौन सा pipe होता है कौन सा tube जिससे आप लोगों को help मिली होगी दोस्तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को subscribe करें वीडियो को like करें और share करें ताकि मुझे motivation मिलता रहे thank you